हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। बेटा हम कर रहे थे एक्सरसाइज 7.9, जिसमें आपका क्वेश्चन नंबर सेवन्थ तक हो गए थे, बल्कि एट्थ का फर्स्ट पार्ट भी करवा दिया था और थोड़ा सा आपको एट्थ के सेकंड के बारे में भी समझाया था, लेकिन एट्थ का सेकंड आप दोबारा से देखो। देखो बेटा, एक्स हमारे पास है ए साइन पी टी, जो पी टी है वो क्या है, इसका एंगल है, और वाई जो है वो है B cos P T, B cos P T, ठीक है। पैरामीट्रिक फंक्शन है, पैरामीट्रिक फंक्शन हमने 7.7 में भी पढ़े थे, लेकिन वहाँ पर सिर्फ फर्स्ट डेरिवेटिव निकालते थे, यहाँ हमें कौन सा डेरिवेटिव निकालना है, सेकंड। देखो आपसे क्या कहता है कि डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर निकालो at x t equal to zero के लिए, और उसके बाद उसने एक रिजल्ट और भी दे रखा है कि आल्सो शो that, वो बाद में करते हैं। पहले हम डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर निकालेंगे। देखो बेटा, जब डी एक्स अपॉन में डी टी निकालेंगे तो ए कांस्टेंट हमने बाहर ले लिया, साइन का क्या हो जाएगा कोस पी टी, और पी टी का क्या हो जाएगा पी। जब वाई का डेरिवेटिव करेंगे टी के रिस्पेक्ट में डी वाई अपॉन में डी टी, तो बी कांस्टेंट, कोस का क्या हो जाएगा माइनस साइन पी टी, और पी टी का क्या हो जाएगा P. First derivative d y upon में डी एक्स जब लिखेंगे तो डी वाई अपॉन में डी टी, अब d y by d t क्या है बी इंटू में पी और इंटू में साइन पी टी अपॉन में डी एक्स अपॉन में डी टी। अब डी एक्स अपॉन में डी टी क्या है, ए है, पी है और कोस पी टी है, ठीक है। सोल्व कर दो, पी से पी कैंसिल हो रहा है, एंगल सेम है, तो minus B by A sine upon में कोस को हम टेन पी टी लिख सकते हैं। अब यहाँ आपको एक बात ध्यान रखने के लिए कहा था कि d y by d x t का फंक्शन है, लेकिन डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर निकालने के लिए derivative with respect to x करना पड़ेगा। देखो बेटा, जब एक्स के रिस्पेक्ट में d y by d x का डेरिवेटिव करेंगे तो वो क्या लिखा जाएगा, डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर। फिर देखो minus B by A constant, tan का क्या हो जाएगा सीकेंट स्क्वेयर पी टी, और पी टी का क्या हो जाएगा पी। अब इसमें एक बात और भी ध्यान रखनी है, जो मेन बात थी, टेन का कर दिया तुमने secant square P T, P T में पी तो एज ए कांस्टेंट बाहर, अब टी का डेरिवेटिव कर रहे हैं और विद रिस्पेक्ट टू एक्स कर रहे हैं तो t का डेरिवेटिव t के रिस्पेक्ट में करते तो वन बनेगा, लेकिन अगर t का डेरिवेटिव x के रिस्पेक्ट में करते हैं तो dt upon में क्या आएगा, dx। इस क्वेश्चंस के अंदर या जो सिक्स सेवन्थ एट थे उनमें यही बात थी जो ध्यान रखने वाली थी। अब देखो माइनस बी अपॉन में ए है, साथ में ये कांस्टेंट पी भी है, सीकेंट स्क्वायर पी टी है, और डी टी अपॉन में डी एक्स यहाँ से आएगा, d x by d t का उल्टा कर देंगे तो वन अपॉन में ए आएगा, इंटू में पी आएगा और कोस पी टी आएगा। ठीक है, अब देखो पी से पी कैंसिल हो गया, माइनस में बी अपॉन में ए, और अगर इस कोस को हम ऊपर लिखें तो सीकेंट स्क्वायर पी टी हो गया। अब कहते हैं कि डबल डेरिवेटिव निकाल के उसमें टी की जगह क्या रख दो, जीरो। जब टी की जगह जीरो रखेंगे तो कोस जीरो क्या होता है, वन, तो सीकेंट जीरो भी क्या हो जाएगा, वन, क्योंकि वन का उल्टा क्या हो गया, वन। तो ये माइनस बी अपॉन में, माइनस बी अपॉन में ए स्क्वायर, क्योंकि एक ए था और एक ये था आपका, ये आ गया आपका डबल डेरिवेटिव। अब यूं कहते हैं also show that a square minus में x square, a square minus x square into में वाई इंटू में double derivative d two y upon में डी एक्स स्क्वायर और प्लस में बी स्क्वायर इक्वल टू क्या आना चाहिए, जीरो। कहता है डबल डेरिवेटिव तुमने निकाल लिया, अब डबल डेरिवेटिव हमारा ये है, ये तो at t equal to zero पे इसकी वैल्यू है। अभी शो that result में आ जाओ, ए स्क्वायर हमने एज it is रख दिया, अब हम यहाँ पे एक्स और वाई की वैल्यू भी रखेंगे। देखो एक्स की value a sine p t है, तो एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, a square sine square p t, into में वाई की वैल्यू रखनी है, वाई हमारा क्या है, बी कोस पी टी, और इसी की मल्टीप्लाई में हमें डबल डेरिवेटिव भी रखना है। अब डबल डेरिवेटिव हमारा क्या है था, माइनस बी अपॉन में ए स्क्वायर और यहाँ पे सीकेंट स्क्वायर पी टी था, और प्लस में क्या रखना है, बी स्क्वायर, वो एज it is रख लिया। अब देखो जब हम यहाँ से ए स्क्वायर कॉमन लेंगे तो अंदर one minus sine square P T बनेगा, और one minus sine square P T को हम कोस स्क्वायर पी टी लिख सकते हैं। साथ में एक बी है, ये कोस पी टी है, ये माइनस साइन मैंने आगे लिख दिया, बी अपॉन में ए स्क्वायर है और ये सीकेंट स्क्वायर पी टी है। ठीक है, और प्लस में हमारे पास क्या है, बी स्क्वायर, ये आ गया। अब देखो ये जो हमारे पास था cos square P T into में कोस पी टी, देखो बेटा इसमें अब ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल कर दो, कोस स्क्वायर पी टी ये, कोस पी टी ये, यहाँ पे जब हमने डबल डेरिवेटिव निकाला था ना तो सीकेंट स्क्वायर पी टी तो ऊपर था, जब ये वाला कोस पी टी ऊपर जाए तो सीकेंट की तीन पावर हो जाएंगी। डबल डेरिवेटिव की वैल्यू ये रखेंगे तो ये सीकेंट की पावर थ्री पी टी है। अब देखो बेटा, कोस की दो पावर ये, एक पावर ये, तीन पावर होगी और ये सीकेंट की पावर तीन, तो सीकेंट को तो वन अपॉन में कोस लिख सकते हैं, तो ये हमारी कैंसिल हो जाएंगी कि नहीं हो जाएंगी। हमारे पास माइनस में क्या बचा, b into b, b square और प्लस में बी स्क्वेयर, ये भी कैंसिल होने के बाद क्या आएगा, जीरो। ये हमें क्या करना था, शो करना था। देखो डबल डेरिवेटिव निकालना था पैरामीट्रिक के केस में, पीछे भी हम करवा चुके। अब ये पहला ऐसा क्वेश्चन था जिसमें पैरामीट्रिक के साथ साथ उन्हें शो that कहना शुरू कर दिया। तो जब पैरामीट्रिक वाले में शो that आता है ना, तो वहाँ पर एक्स और वाई की वैल्यू भी आपको रखनी होती है, उसमें सिर्फ वाई की वैल्यू रखनी होती थी, यहाँ पे एक्स और वाई दोनों आपको गिवन है और वो रख के हमें क्या करना है, सोल्व करना है। फिर देखो बेटा एट्थ क्वेश्चन का थर्ड पार्ट, ये कहता है एक्स इक्वल टू है ए सीकेंट क्यूब थीटा और वाई हमारे पास है ए टेन क्यूब थीटा। ठीक है, इसने कहा कि डबल डेरिवेटिव निकालो, डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर निकालो at theta equal to pi by four के लिए। तो सिंपल क्वेश्चन है, पैरामीट्रिक फॉर्म है, फर्स्ट डेरिवेटिव निकालेंगे, फिर डबल डेरिवेटिव निकालेंगे और लास्ट में जहाँ पे हमें थीटा नजर आएगा वहाँ पर हम क्या रख देंगे, पाई बाई फोर। पहले मुझे यहाँ बताओ डी एक्स अपॉन में डी थीटा क्या आएगा। देखो बेटा ए कांस्टेंट थ्री आगे चला जाएगा तो सीकेंट की दो पार बच गई, जब सीकेंट का करेंगे तो सीकेंट थीटा इंटू में क्या आएगा, टेन थीटा, यानी कि three a secant cube theta into में टेन थीटा, ये आ गया डी एक्स अपॉन में डी थीटा। जब d y by d theta निकालेंगे तो देखो ए तो यहाँ पर भी कांस्टेंट है, थ्री हमने आगे ले लिया तो टेन की कितनी पार बच गई, दो पार बच गई, और जब टेन का करेंगे तो सीकेंट स्क्वायर थीटा, ये आ गया हमारा डी वाई अपॉन में डी थीटा। अब देखो d y by d x निकालने के लिए d y by d theta को डिवाइड कर देंगे डी एक्स अपॉन में डी थीटा से। D y by d theta क्या है, three a tan square theta into में सीकेंट स्क्वायर थीटा, और डी एक्स अपॉन में डी थीटा क्या है, थ्री ए सीकेंट की तो तीन पावर है और ये क्या है, टेन थीटा। देखो थ्री ए से थ्री ए कैंसिल हो गया, सीकेंट की दो पावर कैंसिल होगी एक बचेगी, टेन की एक पावर कैंसिल होगी एक बचेगी, तो ऊपर हमारे पास टेन थीटा बचा हुआ है, नीचे हमारे पास सीकेंट थीटा बचा हुआ है, तो हम टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा अपॉन में कोस थीटा, और सीकेंट को क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन में कोस थीटा, तो कोस से कोस भी कैंसिल हो गया, यानी कि डी वाई अपॉन में डी एक्स जो है वो हमारा क्या आया, साइन थीटा।
अब हम सेकंड डेरिवेटिव निकालेंगे, d y by d x function किसका, थीटा का, लेकिन डी टू अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर निकालने के लिए डेरिवेटिव किसके रिस्पेक्ट में करना है, एक्स के रिस्पेक्ट में। तो देखो बेटा, जब एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करेंगे तो डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर, साइन का क्या हो जाएगा, कोस थीटा। अब बारी आई थीटा की, थीटा का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में डी थीटा अपॉन में क्या आएगा, डी एक्स। और डी थीटा अपॉन में डी एक्स की जो वैल्यू है वो हम यहाँ से निकालेंगे। ये वैल्यू किसकी है, डी एक्स अपॉन में डी थीटा की। रखो वन के अपॉन में हम डी थीटा अपॉन में डी एक्स की वैल्यू रखेंगे तो वो क्या है हमारी थ्री है, ए है, सेकेंड की तीन पावर है और इंटू में क्या है, टेन थीटा। ये जो आया, आप इसको और सोल्व करना चाहो कर सकते हो, भाई इसको ऊपर ले जाना चाहो, कोस लिखना चाहो, बाकी कोई ज़रूरी नहीं है। आप इसके अंदर थीटा की जगह क्या रख दो, पाई बाई फोर। देखो इधर यहाँ लिख रही हूँ बेटा, जब हम यहाँ पे रखेंगे तो पाई बाई फोर यानी कि कोस फोर्टी फाइव, और कोस फोर्टी फाइव की वैल्यू क्या होती है, वन बाई रूट टू। ये three a as it is, यहाँ पे रखेंगे सीकेंट फोर्टी फाइव। अब सीकेंट फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है रूट टू और उसका क्या है, क्यूब, तो उसका क्यूब करेंगे तो क्या बन जाएगा, टू रूट टू बन जाएगा। और इंटू में टेन फोर्टी फाइव, और टेन फोर्टी फाइव हमारा क्या होता है, वन होता है, तो ये सोल्व कर देंगे, इसको आप ऊपर लिख देना यहाँ पे, ये हमारा क्या होगा, double derivative at theta is equal to pi by four के लिए। फिर देखो बेटा नेक्स्ट इसका ये कह रहा है x is equal to, question सारे इंपॉर्टेंट हैं ये, पर्टिकुलरली एक आध के बारे में बताने की जरूरत नहीं है बेटा इसमें। X is equal to cos t plus में log tan t by two ये दे रखा है, और y हमें दे रखा है साइन टी। अब इस क्वेश्चन की स्टेटमेंट में ध्यान से पढ़ो, वो हमसे पूछ क्या रहा है, कह रहा है x दे दिया y दे दिया, फाइंड, ये बताओ डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर पूछे, हम कई क्वेश्चन कर चुके हैं। एक वो पूछ सकता है आपसे डी टू वाई अपॉन में डी टी स्क्वेयर, एक तो इनका डिफरेंस पता होना चाहिए आपको। डी टू वाई अपॉन में डी टी स्क्वेयर पूछ ले, डी टू एक्स अपॉन में डी टी स्क्वेयर पूछ ले, तो डिफरेंस सुनो। इसका तो मतलब क्या है कि हमें पहले d y by d x निकालना है, जो d y by d x आएगा उसके अंदर दोबारा से एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करना है, तब हमें क्या मिलेगा, डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर। और इसमें क्या कहते हैं कि वाई टी का फंक्शन है, Y t का फंक्शन है उसका दो बार डेरिवेटिव कर दो t के रिस्पेक्ट में। सिंपली मतलब ये कह सकते हैं कि सेकंड डेरिवेटिव पूछ रहा है लेकिन दोनों बार t के रिस्पेक्ट में करना है, तो पैरामीट्रिक का कोई चक्कर नहीं है। यहाँ पर भी फिर वही हो जाएगा कि x function का दो बार t के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करवाए। इस क्वेश्चन में उसने हमसे क्या पूछा हुआ है, कहता है कि डी टू वाई अपॉन में डी टी स्क्वेयर बताओ, यानी कि y वाले फंक्शन का डेरिवेटिव करना है दो बार t के रिस्पेक्ट में, और एक डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर पूछ रहा है और यूँ कहता है टी को क्या पुट करना है, पाई बाई फोर। तो पहले हम ये नहीं पूछ रहा, वो पूछ सकता था, लेकिन पहले हम डी टू वाई अपॉन में डी टी स्क्वेयर निकालेंगे। देखो बेटा y is equal to sine t है, ठीक है। डी टू वाई अपॉन में डी टी स्क्वेयर निकालने के लिए हम पहले फर्स्ट डेरिवेटिव करेंगे टी के रिस्पेक्ट में। तो ये बताओ साइन का डेरिवेटिव कोस टी हो जाएगा। अब टी के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो टी का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा, वन। उसके बाद दोबारा से इसके अंदर ही टी के रिस्पेक्ट में ही डेरिवेटिव करना है हमें, दोबारा से टी के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव करना है हमें। जब टी के रिस्पेक्ट में करेंगे तो डी टू वाई अपॉन में डी टी स्क्वेयर लिखा जाएगा, क्योंकि इस डी एक्स स्क्वेयर का मतलब यही था कि दो बार डेरिवेटिव दोनों बार किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ पे देखो कोस का हो जाएगा माइनस का साइन टी, और अब हम टी का वन लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर डेरिवेटिव किसके रिस्पेक्ट में हो रहा है, टी के रिस्पेक्ट में। अगर इसमें भी यूँ कहते हैं कि टी को क्या रख दो, पाई बाई फोर, तो रख देंगे। ये जो आपका डी टू वाई अपॉन में डी टी स्क्वेयर आया, टी की जगह जब पाई बाई फोर रखेंगे तो साइन पाई बाई फोर की वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन में रूट टू। ये जो पार्ट है सिर्फ इसी क्वेश्चन में पूछा, इससे पहले उसने कहीं नहीं पूछा था। इसमें यह भी कह रहा है कि डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर निकालो, यानी कि पहले हम d y by d x निकालेंगे, क्या करके, डी वाई अपॉन में डी टी को d x by d t से डिवाइड करके। तो d y by d t तो निकाल चुके, अब हम एक बार डी एक्स अपॉन में डी टी निकाल लेते हैं। एक्स क्या दे रखा है, कोस टी प्लस में log log tan t by two, sine या टेन। देखो बेटा डी एक्स अपॉन में डी टी, कोस का डेरिवेटिव माइनस साइन टी हो जाएगा। जब log tan t by two का करेंगे तो पहले तो आएगा वन अपॉन में टेन टी बाई टू, फिर टेन का करेंगे तो secant square t by two, और जब टी बाई टू का करेंगे तो टी के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो नीचे सिर्फ क्या आएगा, टू। देखो माइनस का साइन टी प्लस में नीचे हमारे पास ये टू था, मैंने लिख दिया, टेन को मैं साइन अपॉन में कोस लिख रही हूँ तो साइन टी बाई टू तो नीचे रह जाएगा और कोस टी बाई टू आपका ऊपर चला जाएगा। और secant square t by two को भी वन अपॉन में करके लिखे, लिखेंगे तो नीचे आके क्या बन जाएगा ये कोस। अब देखो कोस की एक पावर कैंसिल होगी, हमारे पास माइनस का साइन टी है प्लस वन अपॉन में टू, एक तो हमारा साइन टी बाई टू और एक क्या बच गया कोस टी बाई टू। ये क्वेश्चन पीछे भी आ चुका है, सेवन पॉइंट फाइव में था या पीछे आ चुका है, लेकिन ये क्वेश्चन या सेवन पॉइंट एट में था शायद। ये बताओ टू साइन टी इंटू में कोस टी में जब साइन टू थीटा वाला फॉर्मूला लगाएंगे तो हम इसको साइन टी लिख सकते हैं या नहीं, ठीक है। फिर लिया बेटा एलसीएम, तो एलसीएम क्या आ जाएगा साइन टी माइनस का साइन स्क्वायर टी और प्लस में क्या है वन, या यूं कहे one minus sine square t है और one minus sine square t हमारा क्या लिखा जाएगा cos square t, cos square t और नीचे हमारे पास क्या है साइन टी। तो ये हमारा डी एक्स अपॉन में डी टी आ गया। देखो कोस का किया माइनस साइन, लॉग टेन का वन बाई टेन, टेन का सेकेंड स्क्वायर और टी बाई टू का वन बाई टू। सोल्व करने के लिए टेन को साइन अपॉन में कोस लिखा, सेकेंड स्क्वायर को वन बाई कोस स्क्वायर लिखा, ये बन जाता है साइन टी, यानी कि लास्ट आपका ये आ जाता है। अब d y by d x निकालें तो d y by d t, d y by d t हमने ऊपर निकाला था जो हमारा कोस टी था, अपॉन में डी एक्स अपॉन में डी टी, और डी एक्स अपॉन में डी टी क्या है कोस स्क्वायर टी, और ये जो साइन टी है तो आपको ऊपर चला जाएगा, तो एक कोस भी कैंसिल हो जाएगा, तो साइन अपॉन में कोस टेन टी बच गया। D y by d x हमने निकाल लिया टेन टी। आपसे यूं कह रहा था कि डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर निकालो, तो फंक्शन तो टी का है, लेकिन हम डेरिवेटिव किसके रिस्पेक्ट में करेंगे एक्स के, तो एक्स के रिस्पेक्ट में जब डेरिवेटिव करेंगे तो डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर लिखा जाएगा। यहाँ से टेन का क्या हो जाएगा सेकेंड स्क्वायर टी, लेकिन टी का क्या होगा डी टी अपॉन में, सॉरी टी का क्या हो जाएगा एक्स के रिस्पेक्ट में डी टी अपॉन में डी एक्स। अब डी टी अपॉन में डी एक्स तो d x by d t तो हम निकाल चुके, यहाँ पे रख दो सेकेंड स्क्वायर टी तो आपका एज it is, और डी टी अपॉन में डी एक्स तो ये वन बाई करके आएगा, वन बाई करके आएगा तो साइन टी तो आपको ऊपर आ जाएगा और यहाँ पे क्या आएगा कोस स्क्वायर टी। और लास्ट में ये जो आया इसके अंदर यूं कहता है कि टी की जगह क्या रख दो पाई बाई फोर, तो हम क्या पुट कर देंगे पाई बाई फोर। नेक्स्ट देखो बेटा क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, और इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि पैरामीट्रिक का केस भी है डबल डेरिवेटिव भी निकालना है और साथ के साथ प्रूव that का रिजल्ट भी है। तो पहले हम क्या निकालेंगे, first derivative means d y by d x. तो d y by d x निकालने के लिए d y by d t को डिवाइड करेंगे डी एक्स अपॉन में डी टी से। यहाँ लिख रहे हैं <clears throat> डी एक्स अपॉन में डी टी, तो बेटा साइन टी का कोस टी हो जाएगा। जब मैं यहाँ d y by d t लिखूंगी तो देखो साइन पी टी है, साइन पी टी का कोस पी टी और पी टी का क्या हो जाएगा पी। यहाँ पुट करो d y by d t, P cos P T को d x by D T यानी कि कोस टी से डिवाइड। लेकिन आप जल्दबाजी मत करना, कोस जरूर है दोनों लेकिन एंगल क्या है अलग अलग, तो कैंसिल कुछ नहीं होगा, इसको यहीं छोड़ दो। अब हमें डबल डेरिवेटिव चाहिए, डी वाई अपॉन में डी एक्स हमारा P cos P T upon में कोस टी आ गया। इसमें सेकंड डेरिवेटिव निकालने के लिए derivative with respect to x किया जाएगा। देखो डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर, बिल्कुल ध्यान से बेटा, यहाँ पर डेरिवेटिव करने के लिए हमें you upon we लगाना पड़ेगा। अब देखो we square नीचे आएगा cos square t, v बाहर कोस टी बाहर, डेरिवेटिव करने लगे यू का तो पी तो कांस्टेंट है, जब कोस पी टी का करेंगे तो माइनस का साइन है पी टी। अब सुनो ध्यान से, जब पी टी का करने लगे तो पी तो एज ए कांस्टेंट बाहर और बेटा टी का derivative with respect to x d t upon में डी एक्स आएगा, माइनस में यू। अब यू कौन है, पी कोस पी टी, और डेरिवेटिव ऑफ we तो कोस का क्या हो जाएगा माइनस साइन टी, लेकिन टी का दोबारा से डी टी अपॉन में डी एक्स। समझ गया नहीं, जो पैरामीट्रिक में सेकंड डेरिवेटिव करने थे वो बात तो हमें यहाँ पर भी ध्यान रखनी पड़ेगी। अब सुनो ध्यान से, यहाँ पर भी डी टी अपॉन में डी एक्स है, यहाँ पर भी डी टी अपॉन में डी एक्स है, तो मैं कॉमन ले रही हूँ, माइनस में पी स्क्वेयर कोस टी है साइन पी टी है, डी टी अपॉन में डी एक्स कॉमन लेंगे, ये हमारे पास पी है कोस पी टी है साइन टी है, और ये डी टी अपॉन में डी एक्स मैंने पूरे से बाहर ले लिया, और नीचे हमारे पास कोस स्क्वेयर टी था, और यहाँ पर जो डी टी अपॉन में डी एक्स लिखा जाएगा ना उसकी जगह मैं डी टी अपॉन में डी एक्स की वैल्यू रख रही हूँ, और उसकी वैल्यू क्या हो जाएगी वन अपॉन में कोस टी, यानी कि वो कोस जो है ना वो आपका नीचे आ जाएगा। पहले कॉमन ले लिया, कॉमन लेके यहाँ वैल्यू रख दी, ये हमारा डबल डेरिवेटिव है। अब जाओ प्रूव that के रिजल्ट में, कह रहा है वन माइनस एक्स स्क्वेयर, सुनो बेटा वन माइनस, अब एक्स क्या था साइन टी, तो एक्स की जगह रख दिया साइन टी, तो one minus sine square t. फिर कहते हैं डबल डेरिवेटिव की वैल्यू रख दो, रखो माइनस पी स्क्वेयर, ये तो है कोस टी और ये है साइन पी टी, प्लस में पी कोस पी टी है और साइन टी है, और नीचे हमारे पास चाहे इकट्ठा करके लिख दो चाहे अलग अलग रहने दो, कोस स्क्वेयर और कोस, लेकिन दोनों का एंगल क्या है, टी। फिर कहते हैं माइनस में एक्स, अब एक्स हमारा क्या था, साइन टी, इंटू में d y by d x. तो फर्स्ट डेरिवेटिव जो d y by d x था वो हमारा क्या है था, पी था, कोस पी टी था और नीचे कोस टी था, और प्लस में पी स्क्वेयर वाई, तो पी स्क्वेयर तो एज इट इज और वाई हमारा क्या था, साइन पी टी था। रख दी वैल्यू, एक्स की रख दी, वाई की रख दी, d y by d x और डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वेयर। अभी बताओ one minus sine square cos square हो जाएगा, तो जो कोस स्क्वेयर आएगा वो इससे कैंसिल हो जाएगा कि नहीं। अब देखो हम सेपरेट कर रहे हैं, जब minus P square cos t sine P T के नीचे कोस टी आएगा तो माइनस का P square sine P T बचेगा कि नहीं बचेगा, प्लस में ये देखना बेटा ध्यान से, इस कोस से कोस कैंसिल नहीं कर सकते, एंगल अलग अलग हैं, तो पी आएगा कोस पी टी आएगा और साइन टी अपॉन में कोस टी हमारा टेन टी बन जाएगा। माइनस में यहाँ देखो पी है, कोस पी टी है ये वाला, और साइन टी अपॉन में कोस टी टेन टी। उसके बाद देखो बेटा प्लस में हमारे पास है P square sine P T, P square sine P T. अब देखो बेटा सेपरेट कर दिया हमने, तो माइनस का P square sine P T और ये प्लस का P square sine P T cancel हो गया। उसके बाद माइनस का P cos P T tan T plus का P cos P T tan T cancel हो गया, तो ये क्या आ गया, जीरो। देखो बेटा इसमें उसने पैरामीट्रिक के केस में डबल डेरिवेटिव भी पूछ लिया और साथ के साथ शो that का रिजल्ट भी दे दिया, तो क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आपकी 7.9 एक्सरसाइज कंप्लीट होगी बेटा, ये पूरी एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है। मेनली इसमें दो टाइप के क्वेश्चन आए थे, एक में तो हम सीधा हायर ऑर्डर डेरिवेटिव निकालते थे और शो that के रिजल्ट में रखते थे, जिसमें आपका second third fourth question main चले थे। फिफ्थ तो चलो एक सिंपल क्वेश्चन था। फिर आपका सिक्स्थ सेवन्थ एट्थ नाइन्थ, ये पैरामीट्रिक के केस में डबल डेरिवेटिव, लेकिन नया हमने कुछ भी नहीं पढ़ा, कुछ भी नहीं पढ़ेगा। मतलब ये है कि डेरिवेटिव के रूल सारे वही थे। हाँ भाई D Y by D x कहीं पुट करना है या D two Y by D x square कहीं पुट करना है, वो बात आपकी अलग है। अब हमारी एक्सरसाइज अगली 7.10 और 11, ये आसान ही है दोनों, एक रोल्स थ्योरम पढ़ेंगे हम, लैग्रेंज मीन वैल्यू मिलती जुलती सी हैं। यूँ लगा लो मेन जो डेरिवेटिव था ना वो आपका खत्म हो चुका है, 7.9 तक था। अब अगली दो एक्सरसाइज में डेरिवेटिव का कोई बहुत ज़्यादा रोल नहीं है, नया तो कुछ पढ़ेंगे ही नहीं, जो पढ़ा है उसी का हल्का फुल्का सा यूज होगा।